नमस्कार, मैं हूं पर्वत राजपुरोहित, आप देख रहे हैं in24news. आइए एक नजर डालते हैं खबर राजस्थान पर। खबर राजस्थान में सबसे पहले बात करेंगे विधानसभा के लिए हो रहे उपचुनावों की। आपको बता दें कि देश भर की 48 विधानसभा और लोकसभा सीटों पर बीते दिनों चुनाव आयोग ने चुनाव कराने का ऐलान किया था। इन सीटों में राजस्थान के डूंगरपुर जिले की चौरासी और अलवर जिले की रामगढ़ विधानसभा सीट भी शामिल है। यदि हम चौरासी विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो यहाँ भारत आदिवासी पार्टी से पोपट खोखरीया, दिनेश रोत और अनिल कटारा ये तीन लोग उम्मीदवारी के दावेदार थे, लेकिन पार्टी ने अनिल कटारा को अपना प्रत्याशी बनाया है, जिसको लेकर पोपट खोखरीया के समर्थकों ने नाराजगी जाहिर की थी। वहीं पोपट खोखरीया के निवास पर बीएपी पार्टी के कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों ने अपने नेता को उम्मीदवार बनाए जाने पर चर्चा की। इस दौरान पोपट खोखरीया को भारत आदिवासी पार्टी से चौरासी का प्रत्याशी बनाने की बात को आगे केंद्रीय एकीकरण तक पहुंचाने के लिए कमेटी का गठन किया गया है। दरअसल पोपट खोखरीया के समर्थकों का कहना है कि साल 2013 से वह संगठन को मजबूत करने के लिए लगातार काम कर रहे हैं, जबकि पार्टी ने जिसे उम्मीदवार बनाया है वह साल 2019 में ही शामिल हुए थे। ऐसे में एक पुराने नेता को नजरअंदाज करना उचित नहीं है।
चौरासी विधानसभा में उपचुनाव है और उपचुनाव में मैं भी चौरासी विधानसभा का प्रत्याशी था। अब हुआ क्या कि ये सब हमारे जोतरे, सिमड़ा, चिखली के सभी कार्यकर्ता आज कल भी आए थे हमारे निवास पे, आज भी पूरे कार्यकर्ता आए हुए हैं। पूरे कार्यकर्ता मायूस है और मायूस होने का कारण यही है कि लगातार लगातार मेरा नाम कहीं न कहीं चौरासी विधानसभा से आगे आया और फिर लास्ट जाते कहीं न कहीं क्या प्लानिंग बनती और नाम काट दिया जाता। तभी सभी कार्यकर्ता नाराज हैं। अभी हमारी बैठक हुई पूरी विधानसभा की और बैठक में हमारा ये फैसला हुआ कि एक बार हमारे यहाँ कमेटी बनेगी और कमेटी एक बार हमारे केंद्रीय एकीकरण कमेटी, केंद्रीय एकीकरण जो समिति है उससे एक बार हम मिलेंगे, इसके बाद बात करेंगे, इसके बाद हम आगे का जो फैसला लेना है वो लेंगे।